Hello friends, welcome to my YouTube channel Samrat education. दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों को bsc agriculture 4th semester के एक विषय principles of seed technology AG 403 का 4 से 5 मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन बताने वाला हूं, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों का शेयर भी जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों, आज का वीडियो आज का आखिरी वीडियो रहेगा, उसके बाद आप लोगों को कल सुबह एक वीडियो दिया जाएगा, ठीक है। तो यदि मैंने आप लोग को जितना भी बताया है, यदि आप लोग उतना पढ़ लेंगे, मैं दावे के साथ बोलता हूँ आप लोग एग्जाम में अच्छा नंबर ला सकेंगे, कम से कम 85% नंबर आप लोग ला सकेंगे, जितना मैंने बताया यदि आप लोग उतना पढ़ लेंगे तो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो जल्दी से। तो क्वेश्चन है प्रोसीजर ऑफ सीड सर्टिफिकेशन, मतलब कि बीज को प्रमाणित कराने के लिए क्या प्रक्रिया होती है, क्या प्रोसेस होता है, उसी को बताना है, ठीक है। तो इसको कुल 4 प्रोसेस होते हैं। कितने प्रोसेस होते हैं? 4। पहला होता है एप्लीकेशन, मतलब पहले आवेदन किया जाता है, आवेदन करने के बाद उसकी जांच होती है, जांच होने के बाद उसका निरीक्षण किया जाता है, इंस्पेक्शन होता है, इंस्पेक्शन होने के बाद आपको टैगिंग और सीलिंग मिलती है, ठीक है। उसके बाद आप लोगों का बीज प्रमाणित होता है। तो इस चारों प्रोसेस में क्या-क्या होता है, इन सभी को हम लोग पहले देख लेते हैं, उसके बाद मैं आप लोगों को फिर से एक बार समझा दूंगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं प्रोसीजर ऑफ सीड सर्टिफिकेशन, बीज प्रमाणीकरण की प्रक्रिया। तो सबसे पहला पॉइंट है आवेदन, एप्लीकेशन। तो जिस भी व्यक्ति या संस्था को बीज प्रमाणीकरण करवाना होता है या प्रमाणीकरण करवाना चाहता है, वह बीज उत्पादन से पहले निर्धारित आवेदन पत्र को भरकर उस क्षेत्र की बीज प्रमाणीकरण संस्था में जमा करवा देता है, ठीक है, सीड सर्टिफिकेशन एजेंसी में जमा करवा देता है। बीज प्रमाणीकरण के लिए निर्धारित शुल्क 25 रुपया होता है। बीज के प्रमाणीकरण के लिए जो निर्धारित शुल्क होता है वो 25 रुपया होता है, ठीक है। यह फार्म का जो आवेदन फीस होता है वह 25 रुपया होता है। तो पहला प्रोसेस होता है कि यदि हमें किसी भी बीज का प्रमाणीकरण करवाना है तो उसके लिए उत्पादन से पहले हम क्या करेंगे, एक निर्धारित आवेदन पत्र होता है जो पहले से निर्धारित होता है, उसको भरकर उस क्षेत्र की सीड सर्टिफिकेशन एजेंसी को ले जाकर जमा करेंगे। उसके साथ 25 रुपए का शुल्क लगता है, ठीक है। पहला प्रोसेस ये हो गया। दूसरा प्रोसेस होता है वेरिफिकेशन का, जांच। वेरिफिकेशन मतलब जांच, तो जांच होगी, ठीक है। तो जब आवेदन पत्र एसएससीए के पास पहुंचेगा, एसएससीए का मतलब होता है स्टेट सीड सर्टिफिकेशन एजेंसी, या एससीए भी कह सकते हैं, इसे सीड सर्टिफिकेशन एजेंसी भी कह सकते हैं। तो जब आवेदन पत्र बीज प्रमाणीकरण संस्था के पास पहुंचता है तो इसकी जांच की जाती है। जांच में क्या क्या देखा जाता है, तो जांच में बीज की योग्यता, बीज का स्रोत और आवेदन शुल्क की जांच की जाती है, ठीक है।
आवेदन करने के बाद वह आवेदन पत्र कहाँ पर जाता है, सीड सर्टिफिकेशन एजेंसी के पास। वहाँ पर जाने के बाद इसकी जांच होती है। उसमें यह जांच किया जाता है कि यह जो बीज है इस किस्म या की इस किस्म की योग्यता क्या है, ठीक है, इसका स्रोत कहाँ है, किस मान्य स्रोत से यह बीज लिया गया है, और इसका आवेदन शुल्क जो कि पच्चीस रुपया हुआ इसमें है कि नहीं। यदि उपरोक्त तीनों में से कोई भी एक आवश्यकता पूर्ण नहीं होगी, जैसे मान लीजिए आपने पच्चीस रुपया उसका जो शुल्क है उसको नहीं दिया, तो आप लोगों का आवेदन पत्र यहीं से निरस्त कर दिया जाएगा, ठीक है, आप लोगों का आवेदन यहीं से निरस्त कर लिया कर दिया जाएगा। तो इसलिए वेरिफिकेशन करने से पहले जब हम लोग बीज के लिए आवेदन करते हैं प्रमाणीकरण के लिए, उसी समय हमें यह सब चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए कि हमारे जो बीज की किस्म है उसकी योग्यता क्या है, वह किस मान्य स्रोत से हमने बीज को लिया है। आवेदन शुल्क को भी जरूर दे देना चाहिए, नहीं तो यदि तीनों में से कोई भी एक नहीं होगा तो हमारा आवेदन वहीं से निरस्त कर दिया जाएगा, ठीक है। तो दूसरा प्रोसेस होता है वेरिफिकेशन का। तीसरा प्रोसेस होता है इंस्पेक्शन का, निरीक्षण का। तो निरीक्षण को दो भागों में विभाजित कर दिया जाता है, ठीक है। पहले पार्ट में खेत का निरीक्षण किया जाता है, उसके बाद बीज का निरीक्षण किया जाता है। दोनों को साथ में ही किया जाता है, लेकिन मैं आप लोगों को दो बार दो पार्ट में बताऊंगा कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। तो स्टेट सीड सर्टिफिकेशन एजेंसी या seed certification agency, बीज प्रमाणीकरण संख्या सॉरी बीज प्रमाणीकरण संस्था जो होती है, बीज के निरीक्षण के लिए एक निरीक्षक को नियुक्त करती है, एक इंस्पेक्टर को नियुक्त करती है, ठीक है, जो खेत की, जो फसल की उपयुक्त अवस्था पर खेत का निरीक्षण करता है। वह अवस्था कौन कौन सी है? तो पहली अवस्था बुआई के समय खेत का निरीक्षण करता है, फिर पुष्पन के पुष्पन से पहले खेत का निरीक्षण करता है, पुष्पन के दौरान खेत का निरीक्षण करता है, फसल के परिपक्वता पर खेत का निरीक्षण करता है, फसल की कटाई फसल की कटाई पर खेत का निरीक्षण करता है। तो सीड सर्टिफिकेशन एजेंसी होती जो होती है वह बीज के निरीक्षण खेत के निरीक्षण के लिए एक निरीक्षक को नियुक्त करती है, एक इंस्पेक्टर को नियुक्त कर, नियुक्त करती है, जो फसल का उपयुक्त अवस्था पर खेत का निरीक्षण करता है। अवस्था मैंने बताया कि पहली बुआई की अवस्था पर आएगा, पुष्पन से पहले आएगा, पुष्पन के बाद आएगा, पुष्पन के दौरान आएगा, फसल के परिपक्वता पर आएगा और फसल की कटाई पर आएगा, उसका इंस्पेक्शन करें, निरीक्षण करने। खेत के निरीक्षण के दौरान जिस समय वह इंस्पेक्टर आके आपके खेत का निरीक्षण कर रहा है, उस समय बीज का उत्पादक और निरीक्षण निरीक्षक दोनों खेत में उपस्थित होना अनिवार्य होता है, ठीक है। तो यहाँ तक समझे होंगे कि तीसरा पॉइंट है इंस्पेक्शन का। इंस्पेक्शन को मैंने दो पार्ट में बांटा, खेत निरीक्षण और बीज निरीक्षण। खेत निरीक्षण में हम लोगों ने देखा कि जो स्टेट सीड सर्टिफिकेशन एजेंसी होती है वह खेत के निरीक्षण के लिए एक निरीक्षक को नियुक्त करती है, जो फसल की निम्नलिखित अवस्थाओं पर आकर खेत का निरीक्षण करता है। अवस्था को मैंने आप लोगों को बताया। खेत के निरीक्षण के दौरान बीज उत्पादक, मतलब जैसे मान लीजिए मैं बीज के प्रमाणीकरण के लिए आवेदन किया हूं तो मैं खेत में उपस्थित होना चाहूंगा और जो प्रमाणीकरण करने के लिए जो निरीक्षण आया, निरीक्षक करने के लिए निरीक्षक आया है, वह भी खेत में उपस्थित होना अनिवार्य होता है, ठीक है। सामान्यतः खेत निरीक्षण निम्न पांच फसल वृद्धि अवस्थाओं पर किया जाता है। पहला, बुआई के समय पर, पुष्पन से पहले, पुष्पन के दौरान, फसल की परिपक्वता पर और फसल की कटाई पर। इन पांच तो इन पांच अवस्थाओं पर खेत का निरीक्षण किया जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, दूसरा वाला जो पॉइंट था उसको देखते हैं, बीज निरीक्षण। तो बीज निरीक्षक बीज ढेर में से बीज के नमूने को लेकर संबंधित एसएसटीएल को भेजता है। एसएसटीएल का मतलब होता है स्टेट सीड टेस्टिंग लेबोरेटरी को भेजता है, ठीक है। एसएसटीएल में बीज की गुणवत्ता से संबंधित परीक्षण किए जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये जो एसएस ये यहाँ पर जो बीज के लिए बीज निरीक्षण के लिए जो निरीक्षक है इसको भी स्टेट सीड कॉरपोरेशन सॉरी इस पर स्टेट सीड सर्टिफिकेशन एजेंसी नियुक्त करती है। ये मत सोचिएगा कि खेत निरीक्षण के लिए कोई दूसरा करता है और बीज निरीक्षण के लिए कोई दूसरा, ये दोनों एक ही में मैं आप लोगों को समझ में ना समझ में आए इसकी वजह से दो अलग अलग पार्ट में बता रहा हूँ, खेत निरीक्षण और बीज बीज निरीक्षण में, ठीक है। तो खेत निरीक्षण हम लोगों ने देखा कि उसके लिए एस एस सी ए एक बीज निरीक्षक को नियुक्त करती है। तो बीज निरीक्षक के लिए भी एस एस सी ए ही एक बीज निरीक्षक को नियुक्त करती है, जो क्या करता है कि बीज के ढेर में से बीज को नमूने को लेकर संबंधित स्टेट सीड टेस्टिंग लेबोरेटरी को भेजता है। स्टेट सीड टेस्टिंग लेबोरेटरी में बीज की गुणवत्ता से संबंधित परीक्षण किए जाते हैं, ठीक है। उसमें क्या किया जाता है, स्टेट सीड टेस्टिंग लेबोरेटरी में बीज की गुणवत्ता से संबंधित रिपोर्ट टेस्ट परीक्षण किए जाते हैं, ठीक है। एसएसटीएल रिपोर्ट बनाकर फिर बीज निरीक्षक को भेजती है। फिर स्टेट सीड टेस्टिंग लेबोरेटरी जो होती है वह क्या करती है, रिपोर्ट बनाती है। रिपोर्ट बनाकर बीज का निरीक्षक जो होता है उसको भेजती है। यदि बीज ढेर न्यूनतम मानकों के अनुरूप होता है तो इसे प्रमाणीकरण के लिए स्वीकार कर लिया जाता है, ठीक है। यदि बीज का जो ढेर है वह न्यूनतम मानकों के लिए अनुरूप होता है तो इसे प्रमाणीकरण के लिए स्वीकार कर लिया जाता कर लिया जाता है। यदि उसमें कोई कमी पाया जाता है तो यहीं से उसको निरस्त कर दिया जाता है। तो यह प्रोसेस होता है। हम लोगों ने तीन प्रोसेस देखा है कि पहला देखा हम लोगों ने एप्लीकेशन, दूसरा देखा वेरिफिकेशन, तीसरा देखा इंस्पेक्शन। इंस्पेक्शन में दो पॉइंट था, खेत निरीक्षण और बीज निरीक्षण। खेत निरीक्षण में हम लोगों ने देखा कि खेत निरीक्षण के लिए स्टेट सीड सर्टिफिकेशन एजेंसी क्या करती है, एक निरीक्षक को नियुक्त करती है जो फसल की उपयुक्त अवस्थाओं पर आकर खेत का निरीक्षण करता है। अवस्था मैंने आप लोगों को बता दिया है। बीज निरीक्षण में हम लोगों ने देखा कि बीज निरीक्षक के लिए ढेर में से बीज के नमूने को लेकर संबंधित एसएसटीएल को भेजता है। एसएसटीएल में बीज की गुणवत्ता से संबंधित परीक्षण किए जाते हैं। उसके बाद एसएसटीएल जो होता है वह रिपोर्ट बनाकर बीज निरीक्षक को भेजती है। उसके रिपोर्ट भेजने के बाद बीज निरीक्षक उस रिपोर्ट को देखता है। यदि बीज बीज ढेर जो होता है वह न्यूनतम मानकों के अनुरूप होता है तो बीज निरीक्षक उसे प्रमाणीकरण के लिए स्वीकार कर लेता है, और यदि कोई कमी होती है तो वहीं से उसे निरस्त कर दिया जाता है, ठीक है। तो इसमें चौथा पॉइंट होता है टैगिंग एंड सेलिंग का। किसका होता है? टैगिंग एंड सेलिंग का। उसमें टैग और सील लगाया जाता है, किसमें? सीड में।
हम लोग क्या देख रहे हैं, प्रोसीजर ऑफ seed certification. तो बीज प्रमाणीकरण के लिए उसमें टैग और सील होना जरूरी है, तभी पता चलता है कि बीज कौन सा बीज है, प्रमाणित बीज है कि सर्टिफाइड सीड है कि रजिस्टर्ड सीड है, ठीक है। तो अब देखते हैं टैगिंग एंड सीलिंग। यदि एस एस टी एल की रिपोर्ट सकारात्मक आती है, यदि स्टेट सीड टेस्टिंग लेबोरेटरी की रिपोर्ट सही आती है, सकारात्मक आती है, मानकों के अनुरूप आती है, तो बीज ढेर को प्रमाणीकरण टैग और लेबल जारी कर दिया जाता है। तो जो बीज का ढेर होता है उसे प्रमाणीकरण टैग व लेबल जारी कर दिया जाता है, ठीक है। प्रमाणीकरण टैग पर बीज ढेर के बारे में जानकारी दी होती है। जो प्रमाणीकरण टैग होता है उसमें बीज का जो ढेर होता है उसके बारे में जानकारी दी होती है, जैसे बीज का प्रकार कैसा है, वह किस्म कौन सी है, उसकी शुद्धता प्रतिशत की आनुवांशिक शुद्धता कितनी है, भौतिक शुद्धता कितनी है, अंकुरण प्रतिशत, नमी प्रतिशत, प्रमाणीकरण की दिनांक, वैधता अवधि आदि उस टैग पर लिखा हुआ होता है, ठीक है। तो यदि एस एस टी एल की रिपोर्ट सकारात्मक आती है तो बीज ढेर को प्रमाणीकरण टैग और लेबल दे दिया जाता है। प्रमाणीकरण टैग पर बीज ढेर के बारे में जानकारी दी होती है, जैसे बीज का प्रकार कौन सा है, किसमें कौन सी है, शुद्धता प्रतिशत, आनुवांशिक शुद्धता, भौतिक शुद्धता, अंकुरण प्रतिशत कितना है, नमी प्रतिशत कितना है, प्रमाणीकरण का दिनांक कितना है और उसकी वैधता अवधि कितनी है, ठीक है। बीज प्रमाणीकरण जो होता है वह आठ महीने के लिए वैध होता है। बीज प्रमाणीकरण आठ महीने के लिए वैध होता है। इस वैधता अवधि को चार महीने और बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। तो यही था प्रोसीजर ऑफ seed certification, ठीक है। तो बीज को प्रमाणित कराने के लिए क्या-क्या प्रयोग थे, क्या-क्या प्रोसीजर थे, उसको हम लोगों ने देखा। तो सबसे पहले क्या करेंगे, एप्लीकेशन देंगे। एप्लीकेशन देने के बाद वो एप्लीकेशन जाएगा वेरिफिकेशन के लिए एससीए के पास, सीड कॉर्पोरेशन एजेंसी के पास। वह क्या करेगी, वह इसको, इसके लिए जांच करेगी। जांच करने के लिए क्या करेगी, एक अधिकारी को नियुक्त करेगी, ठीक है, एक अधिकारी को नियुक्त करेगी, जिसमें क्या देखा जाएगा, बीज के किस्म कौन सी है, किस्म की योग्यता, वह बीज का स्रोत कौन सा है, कहाँ से स्रोत लिया गया था, और आवेदन शुल्क जो पच्चीस रुपया उसको देखेगा। यदि इनमें से कोई एक सही नहीं है तो वहीं से इसको निरस्त कर दिया जाएगा। उसके बाद इंस्पेक्शन होगा। इंस्पेक्शन के लिए क्या किया जाता है, एक बीज निरीक्षक नियुक्त किया जाता है जो फसल की उपयुक्त अवस्था पर खेत का निरीक्षण करता है। उसके बाद निरीक्षण करने के बाद बीज निरीक्षण करता है। बीज निरीक्षण करने के लिए वह क्या करता है, बीज के ढेर में से बीज को नमूनों को लेकर संबंधित स्टेट सीड टेस्टिंग लेबोरेटरी में भेजता है। वहाँ भेजने के बाद उसका परीक्षण होता है। परीक्षण के बाद state seed testing laboratory report बनाकर बीज निरीक्षक को भेजती है। बीज निरीक्षक उसको देखता है, यदि वह जो रिपोर्ट भेजा हुआ बीज ढेर न्यूनतम मानकों के अनुरूप होता है तो उसे प्रमाणीकरण के लिए स्वीकार कर लेता है। उसका चौथा प्रोसेस होता है टैगिंग एंड सेलिंग का। उसके बाद यदि सब कुछ प्रमाणीकरण मान, मानक के अनुरूप है तो क्या करेगा, इसे प्रमाणीकरण टैग और लेबल जारी कर दिया जाएगा। प्रमाणीकरण टैग पर बीज के बारे में लिखा होता है, इसमें बीज का प्रकार लिखा होता है, बीज की किस्म कौन सी है उसको लिखी होती है, बीज की शुद्धता प्रतिशत लिखा होता है, अंकुरण प्रतिशत, नमी प्रतिशत, प्रमाणीकरण का दिनांक, वैधता आदि लिखा हुआ होता है। तो उम्मीद करते हैं पहला क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन।
तो मैं कब से आप लोगों को seed certification agency, seed certification agency बोल रहा था, तो आप लोगों को अभी पता नहीं कि seed certification एजेंसी क्या होता है, ठीक है। इसका शॉर्ट नेम है एस सी ए, तो इसे हिंदी में बोलते, इसे वो बोलते हैं फुल नेम है seed certification एजेंसी, बीज प्रमाणीकरण संस्था, ठीक है। इसकी स्थापना बीज अधिनियम की धारा आठ के अधीन हुई थी। किसके अधीन हुई थी? बीज प्रमाणीकरण संस्था की स्थापना बीज अधिनियम की धारा आठ के अधीन हुई थी, लेकिन इसकी मान्यता जो है धारा अट्ठारह के अंतर्गत हुई, प्राप्त हुई थी, ठीक है। बीज प्रमाणीकरण संस्था की स्थापना धारा आठ के अंतर्गत हुई थी, धारा आठ के अधीन हुई थी, लेकिन धारा अट्ठारह के अंतर्गत इसे मान्यता प्राप्त हुआ था। एस सी ए बीज उत्पादन और मार्केटिंग में इन्वॉल्व नहीं होता है, ठीक है। जो एस सी होता है, state sorry seed certification agency होता है, वह मार्केटिंग में और मार्केटिंग में इन्वॉल्व नहीं होता है, मार्केटिंग में शामिल नहीं होता है। ऐसा इसलिए होता है कि यदि उसमें शामिल हो जाएगा तो यह यहाँ पर भी घूस वूस लेने लगेगा, ठीक है, इसके लिए वहाँ पर शामिल नहीं होता, ताकि यह बिना किसी लाभ व हानि की ईमानदारी से कार्य कर सके, ठीक है। यह सी ए बीज उत्पादन और मार्केटिंग में इन्वॉल्व नहीं होता है, शामिल नहीं होता है, ताकि यह बिना लाभ के हानि, बिना लाभ व हानि के ईमानदारी से कार्य कर सके, ठीक है। एस सी ए आत्मनिर्भर होना चाहिए। एस सी ए जो है state certification agency, सारी स्टेट बोल रहा हूँ मैं बार बार, seed certification एजेंसी आत्मनिर्भर होना चाहिए। अर्थात कहने का मतलब यह है कि इसके ऊपर किसी भी अन्य दूसरी संस्था का नियंत्रण नहीं होना चाहिए। यह आत्मनिर्भर होती है, यह चाहेगी तो बीज को सर्टिफाइड करेगी, नहीं चाहेगी तो नहीं करेगी, इसके ऊपर कोई दबाव नहीं बना सकता है, ठीक है। भारत में कुल अभी तक इक्कीस सीड सर्टिफिकेशन एजेंसियां हैं। भारत में कुल इक्कीस सीड सर्टिफिकेशन एजेंसियां हैं। तो seed certification एजेंसी क्या होती है आप लोग समझ गए होंगे। seed certification एजेंसी की स्थापना बीज अधिनियम की धारा आठ के अधीन हुई थी तथा धारा अठारह के अंतर्गत इससे मान्यता प्राप्त हुआ था। seed certification एजेंसी बीज उत्पादन व मार्केटिंग में इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए ताकि यह बिना लाभ व हानि के ईमानदारी से कार्य कर सके। State sorry seed certification agency आत्मनिर्भर होनी चाहिए, अर्थात कहने का मतलब यह है कि किसी भी दूसरी संस्था का इस पर नियंत्रण नहीं होना चाहिए। भारत में अब तक कुल इक्कीस सीड सर्टिफिकेशन एजेंसियां मौजूद हैं। आगे देखेंगे duty of seed inspector. Seed inspector का क्या कर्तव्य है, ठीक है। तो पहला इसका कर्तव्य है इंस्पेक्शन, निरीक्षण। तो सीड इंस्पेक्टर को seed certification एजेंसी के द्वारा विभिन्न स्थानों पर बीज निरीक्षण के लिए भेजा जाता है, ठीक है। जो एस सी होता है, seed certification एजेंसी होती है, यह क्या नियुक्त करती है, यह सीड इंस्पेक्टर को नियुक्त करती है, जो क्या करता है विभिन्न स्थानों पर जाकर बीज निरीक्षण करता है, जो कि मैंने अभी पीछे आप लोगों को बताया। उसके बाद सेटिस्फेक्शन, सेटिस्फेक्शन मतलब आत्मसंतोष जिसे कह सकते हैं। तो बीज इंस्पेक्टर यह सेटिस्फाई करता है कि बीज प्रमाण पत्र में निहित सभी नियमों की अनुपालना हुई है। तो जो सीड इंस्पेक्टर होता है वह यह सेटिस्फाई करता है कि जो बीज प्रमाण पत्र में दी हुई मानक है वह सभी नियमों की अनुपालना कर रही है, ठीक है। उसके बाद अगला पॉइंट है सैंपलिंग। तो इसका कार्य होता है सैंपलिंग का। बाजार में उपलब्ध बीजों से आवश्यक नमूने लेकर स्टेट टेस्टिंग लेबोरेटरी को भेजता है, ठीक है, स्टेट टेस्टिंग लेबोरेटरी को भेजता है। उसके बाद अगला पॉइंट शिकायत की जांच। यदि मान लीजिए कोई भी व्यक्ति या कोई किसान है किसी कंपनी के विरुद्ध रिपोर्ट दर्ज करा दिया है, शिकायत दर्ज करा दिया है, तो सीड इंस्पेक्टर का कर्तव्य है कि वह इस शिकायत की जांच करे, ठीक है, और दोषी पाए जाने पर उचित कार्रवाई भी करवाए। तो उसकी उचित उचित जांच करवाए, शिकायत की जांच अगला पॉइंट था। अगला पॉइंट है रिपोर्ट भेजना। तो जो सीड इंस्पेक्टर है उसके द्वारा जो भी अपना कार्य किया, जो भी प्रोसेस किया, उसके किए गए कार्यों की रिपोर्ट बनाकर एस सी ओ को भेजता है, सीड सर्टिफिकेशन एजेंसी को भेजता है। अगला पॉइंट है किसान की शिकायत। तो यदि कोई किसान यह शिकायत करता है कि उसकी फसल कम गुणवत्ता की बीज के कारण खराब हुई है, तो state certi seed certification agency seed inspector को भेजता है, जो किसान से लेबल, थैला तथा बने थैला तथा बचे हुए बीज एकत्रित करता है ताकि बीज स्रोत का पता चल सके, मतलब कि यह बीज कहाँ से आया इसका पता चल सके। बचे हुए बीजों को सीड टेस्टिंग लेबोरेटरी में परीक्षण के लिए भेजा जाता है। गुणवत्ता में कमी पाए जाने पर उचित कार्रवाई की जाती है, ठीक है। तो यह होता है duty of seed inspector. Seed inspector का क्या कर्तव्य होता है? इंस्पेक्शन करना, सेटिस्फेक्शन, सैंपलिंग, शिकायत की जांच, रिपोर्ट भेजना, किसान की शिकायत, ठीक है। मतलब पहले क्या करेगा, वह निरीक्षण करेगा, जिससे सीड सीड इंस्पेक्टर को seed certification एजेंसी जो है वह विभिन्न स्थानों पर बीज निरीक्षण के लिए भेजती है। उसके बाद वह जाता है, वहाँ पर वह उसको देखता है, देखने के बाद जब वो सेटिस्फाई हो जाता है तो क्या करता है, वह अपने रिपोर्ट में उसको लिख लेता है, ठीक है। उसके बाद सैंपलिंग करता है, बाजार में उपलब्ध बीज में से आवश्यक नमूने को लेकर वह सीड टेस्टिंग लेबोरेटरी को भेजता है। यदि किसी ने जांच की है तो यह क्या करेगा, उसकी पुष्टि करेगा, उसके खिलाफ या उसकी जांच करेगा, ठीक है। यदि कोई व्यक्ति बीज के कंपनी के विरुद्ध शिकायत दर्ज कराता है तो सीड इंस्पेक्टर जो होता है उसकी उसका कर्तव्य है कि वह इस शिकायत की जांच करे। उसके बाद क्या करता है, वह रिपोर्ट भेजता है। उसने अभी तक जितना भी कार्य किया है सीड इंस्पेक्टर द्वारा जो भी कार्य किया गया है वह उसका रिपोर्ट बनाकर सीड सर्टिफिकेशन एजेंसी को भेजता है। उसके बाद अगला पॉइंट है किसान की शिकायत। तो यदि कोई किसान शिकायत किया है कि उसका फसल कम गुणवत्ता बीज के कारण खराब हुई तो seed certification agency seed inspector को भेजती है, जो किसान से जाकर उसका लेबल लेता है, थैला लेता है और जो बचे हुए बीज होते हैं उनको एकत्रित करके लेकर आता है, जिससे यह पता चल रहा है कि बीज का स्रोत का बीज का स्रोत कहाँ से, बीज कहाँ से आया है, ठीक है। बचे हुए बीजों को सीड टेस्टिंग लेबोरेटरी में परीक्षण के लिए भेजा जाता है। गुणवत्ता में कमी पाए जाने पर उचित कार्रवाई भी की जाती है, ठीक है। तो यहाँ तक था, हम लोगों ने देखा ड्यूटी ऑफ सीड इंस्पेक्टर। अब देखेंगे power of seed inspector. Seed inspector के पास पावर कौन कौन सी होती है? Power of seed inspector, sampling, पहला पॉइंट है सैंपलिंग। बाजार में बीज विक्रेता किसी भी बीज विक्रेता से नमूना ले सकता है, ठीक है। बीज विक्रेता पहचान पत्र देख सकता है, परंतु बीज का नमूना लेने से मना नहीं कर सकता है। तो सीड इंस्पेक्टर के पास इतनी पावर होती है कि वह बाजार में किसी भी बीज विक्रेता से नमूना ले सकता है। बीज विक्रेता उसका पहचान पत्र देख सकता है, लेकिन उसे बीज का नमूना लेने से मना नहीं कर सकता किसी भी हाल में, ठीक है। तो यह उसका पहला पावर। दूसरा पावर है एस टी एल को भेजना। तो जिस क्षेत्र में सीड इंस्पेक्टर बीज का नमूना लेता है उसी क्षेत्र की एसटीएल को वह नमूना भेज सकता है, उसी क्षेत्र की सीड टेस्टिंग लेबोरेटरी को वह नमूना भेज सकता है। एसटीएल का यह कर्तव्य है कि वह साठ दिन के भीतर बीज नमूने का परीक्षण करके उसके आंकड़े सीड इंस्पेक्टर को उपलब्ध कराए, ठीक है। तो उसको दूसरा पावर यह मिलता है कि वह जिस क्षेत्र में बीज का निरीक्षण कर रहा है उसी क्षेत्र से बीज का नमूना लेकर उसी क्षेत्र के सीड टेस्टिंग लेबोरेटरी में भेज सकता है। और सीड टेस्टिंग लेबोरेटरी की यह कर्तव्य होता है कि वह साठ दिन के अंदर उसकी रिपोर्ट सीड इंस्पेक्टर को दे दे। अगला पॉइंट होता है तलाशी का अधिकार। तो सीड इंस्पेक्टर के पास तलाशी का अधिकार भी होता है। सीड इंस्पेक्टर किसी भी बीज गोदाम की जितनी बार चाहे उतनी बार तलाशी ले सकता है, अपने से ताला तोड़ कर भी ले सकता है यदि ताला नहीं खोला गया तब, ठीक है। इसके लिए वह पुलिस प्रशासन की सहायता भी ले ले सकता है। वह अधिकतम तीस दिन तक बीज के विक्रय पर रोक भी लगा सकता है। तीस दिन के लिए बीज के विक्रय पर रोक लगा सकता है। गोदाम में उपस्थित बीज स्टॉक का अधिग्रहण कर सकता है। गोदाम से संबंधित सभी दस्तावेजों और भौतिक सामग्री का अधिग्रहण भी कर सकता है, ठीक है। तो इसके पास इतनी पावर होती है कि वह किसी भी चीज़ की तलाशी ले सकता है, किसी भी गोदाम की तलाशी ले सकता है। इसके लिए वह पुलिस प्रशासन की सहायता ले सकता है और जो गोदाम है उसमें तीस दिन के लिए बीज के विक्रय पर रोक लगा सकता है। गोदाम में उपस्थित बीज स्टॉक का अधिग्रहण कर सकता है। गोदाम से संबंधित सभी दस्तावेजों व भौतिक सामग्री का अधिग्रहण कर सकता है, ठीक है। आगे देखते हैं गोदामों में प्रवेश। यदि गोदाम का मालिक गोदाम खोलने से मना करता है तो सीड इंस्पेक्टर गोदाम का ताला तोड़ सकता है। उसको इतनी पावर है कि वह गोदाम का ताला तोड़ सकता है। गोदाम में उपस्थित बीज के थैलों को खोलकर बीज का नमूना ले सकता है। अगला पॉइंट है गवाह। लेकिन इस समय सीड इंस्पेक्टर जिस समय ताला तोड़ा उस समय उसके पास कम से कम दो व्यक्तियों दो व्यक्ति गवाह के लिए होने चाहिए, ठीक है। अगला पॉइंट है वारंट। गोदाम की तलाशी लेने के लिए सीड इंस्पेक्टर को वारंट की आवश्यकता होती है, ठीक है। बिना वारंट के भी कर सकता है लेकिन वारंट की आवश्यकता होती है। अगला पॉइंट है ऑफेंस एंड पेनाल्टीज। तो यदि बीज अधिनियम से संबंधित किसी भी नियम को उल्लंघन वहां पर हुआ है गोदाम में या सीड के दुकान पर या कहीं पर भी, तो किस्म के बीज का गलत ब्रांड से आयात करना, विक्रय करना, स्टॉक करना, विक्रय के लिए प्रदर्शन करना, आदान प्रदान व आपूर्ति करने पर, किस्म के बीज का बिना पंजीकृत प्रमाण पत्र के आयात करना, स्टॉक करना, विक्रय करना, विक्रय के लिए प्रदर्शन, आदान प्रदान व आपूर्ति सप्लाई करने पर, यदि बेचे गए किस्म के बीज शुद्धता, अंकुरण और स्वास्थ्य के मानकों को पूरा नहीं करते हैं तो वह क्या कर सकता है, वह उनके ऊपर पेनाल्टी लगा सकता है, ठीक है। बीज अधिनियम से संबंधित समिति पंजीकरण असीमित या CA seed inspector seed इसको कार्य करने से रोक सकता है, ठीक है। उपरोक्त सभी अपराधों के लिए न्यूनतम पाँच हजार रुपया व अधिकतम पच्चीस हजार रुपया तक का दंड निर्धारित कर सकता है सीड इंस्पेक्टर। यदि कोई व्यक्ति आनुवंशिक शुद्धता के गलत आंकड़े प्रस्तुत करता है तो उसके ऊपर भी वह मानहानि का केस कर सकता है, ठीक है। किसान भी मानहानि का केस कर सकता सकता है और सीड इंस्पेक्टर उसके ऊपर पाँच हजार रुपये से लेकर पच्चीस हजार तक का जुर्माना लगा सकता है। यदि कोई व्यक्ति हानिकारक बीज का विक्रय करता है तो उसके ऊपर पाँच हजार से लेकर पच्चीस हजार तक का जुर्माना लगा सकता है। उपरोक्त दोनों अपराधों के लिए छह माह का कारावास अथवा पचास हजार रुपया जुर्माना अथवा दोनों का प्रावधान निर्धारित किया गया है, ठीक है। तो यह है सीड इंस्पेक्टर का पावर। आगे चलिए देखते हैं seed control order. Seed control order जिसे वह क्या कहा जाता है हिंदी में, जिसे हिंदी में कहा जाता है बीज नियंत्रण आदेश। तो सीड कंट्रोल ऑर्डर उन्नीस सौ तिरासी क्या है? तो एसेंशियल थिंग्स, जो कि मैंने आप लोगों को सुबह बताया था। तो ऐसी वस्तुएं जो जीवित रहने के लिए आवश्यक होती हैं उसे आवश्यक वस्तुएं कहते हैं। तो 1955 में आवश्यक वस्तुओं के विक्रय के लिए कुछ नियमों का निर्धारण किया गया था, जिन्हें सम्मिलित रूप से आवश्यक वस्तु अधिनियम कहा जाता है, परंतु बीज को आवश्यक वस्तु अधिनियम में शामिल नहीं किया गया था। ठीक है, जिसके लिए सन उन्नीस सौ तिरासी में केंद्र सरकार ने आवश्यक वस्तु अधिनियम के अधिकार का उपयोग करते हुए सीड कंट्रोल ऑर्डर जारी किया, जिसके अनुसार बीजों को आवश्यक वस्तुओं में सम्मिलित कर लिया गया। तो यहाँ तक तो था कि सीड कंट्रोल ऑर्डर, इसके अंदर प्रोसेस क्या होता है चलिए उसको देखते हैं। तो पहला पॉइंट है सीड कंट्रोलर। तो इसकी नियुक्ति जो होता है सीड कंट्रोलर की, इसकी नियुक्ति केंद्र सरकार के द्वारा की जाती है, जो बीज नियंत्रण आदेश से संबंधित सभी नियमों का नियंत्रण करता है। दूसरा पॉइंट है डीलर। तो ऐसा व्यक्ति जो बीजों का आयात या विक्रय या निर्यात करता है उसे डीलर कहते हैं। तीसरा पॉइंट है रजिस्ट्रेशन ऑफिसर। तो ऐसा व्यक्ति जो बीज विक्रेता को लाइसेंस प्रदान करता है ताकि वह बीजों को बेच सके अथवा आयात या निर्यात कर सके, तो उसके लिए रजिस्ट्रेशन ऑफिसर नियुक्त किए जाते हैं। ठीक है, अगला पॉइंट एप्लीकेशन फॉर लाइसेंस। जिस व्यक्ति को बीज विक्रेता के रूप में लाइसेंस की आवश्यकता होती है वह निर्धारित फॉर्म भरकर अनुज्ञापन अधिकारी लाइसेंस अधिकारी को आवेदन करता है। ठीक है, इसके लिए पचास रुपये की फीस लगती है, आवेदन करने के लिए पचास रुपये की फीस लगती है। Grant or refusal of licence, आवेदन प्राप्त करने के पश्चात अनुज्ञापन अधिकारी आवश्यक जांच करता है। अगला पॉइंट है वैलिडिटी ऑफ लाइसेंस। बीज विक्रेता को प्राप्त होने वाले लाइसेंस की अवधि लाइसेंस जारी होने की तिथि से लेकर तीन वर्ष तक की होती है। ठीक है, जैसे बीज बीज जो निरीक्षक है, सॉरी बीज सॉरी लाइसेंस अधिकारी है, वह क्या करेगा, वह उसके आवेदन पत्र की जांच करेगा। यदि कोई गलती पाई जाएगी तो वहीं से निरस्त कर दिया जाएगा। यदि आगे बढ़ी आवेदन पत्र तो वहाँ पर उसकी वैलिडिटी, उसको लाइसेंस दे दिया जाएगा। लाइसेंस की वैलिडिटी तीन साल की तक की होती है, जिस दिन उसको प्रवाहित किया गया उस दिन के बाद से। ठीक है, रिन्यूअल ऑफ लाइसेंस, तो बीज विक्रेता अपने लाइसेंस के नवीनीकरण हेतु वैधता अवधि खत्म होने से पहले, खत्म होने के तीस दिन के अंदर निर्धारित फॉर्म भरकर निर्धारित नवीनीकरण शुल्क के साथ रजिस्ट्रेशन ऑफिसर को आवेदन कर सकता है, लाइसेंस ऑफिसर को आवेदन कर सकता है, जो उसके लाइसेंस का तीन वर्ष के लिए नवीनीकरण कर देता है। ठीक है, जो उसके लाइसेंस का तीन वर्ष के लिए फिर से नवीनीकरण कर देता है। पहले फीस बीस रुपया लगता है, यदि तीस दिन के भीतर फीस फॉर्म भरा गया तो पच्चीस रुपया लगता है। तो यह था क्या सीड कंट्रोल ऑर्डर। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आए होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर कीजिएगा। कल आप लोगों को एक और वीडियो मिलेगी, उसको भी आप लोग जरूर देख लीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।